तू भी तो भाई है रे, और भाई भी मुख्यमंत्री, क्या तुझे कुछ नहीं देना चाहिए? उसी दर्द से पैदा हुई मुख्यमंत्री Ladli Behna Yojana.
उसमें लड़का बच्चन के पढ़ाएंगे लिखाएंगे, पुस्तक कापी लेंगे, पेन कापी सब तो खवाएंगे पियाएंगे, तुम भीख नहीं मांगेंगे दोबारा।
पाँच सौ रुपये चलते छोटे लड़के की पढ़ाई में लगाऊंगी, पाँच सौ रुपये घर में खर्चा करूंगी।
मैम मैंने तो नहीं भरा फार्म, के लिए सरपंच है आपका नहीं भरा है।
अच्छा।
पर मेरी दोनों बहू को भरा है, दोनों को पैसे आ गए।
एक ही बच्ची है तो सोच रहे हैं उनके लिए कुछ पैसे जमा करके रखे, कुछ एडमिशन में काम में आएंगे। अभी चौथी क्लास पढ़ती है, छोटी है।
बच्चों की पढ़ाई में लगाएंगे।
उन पैसों से मैं अपने बच्चे का एडमिशन कराऊंगी।
मैं बहुत खुश हूँ, मुझे एक हज़ार रुपये मिल रहा है। बुढ़ापे में कोई सहारा नहीं था, आदमी भी नहीं है, लड़का भी जवान ख़त्म हो गया, बहू भी विधवा है, और एक हज़ार मिलता है तो मैं बहुत खुश हूँ। अल्लाह का शुक्र है लाख लाख।
टीवी हिंदी पत्रकारिता के पतन के कुछ स्तंभों ने यूट्यूब पर भी दो मिनट के मौलिक यानी स्वयं द्वारा किसी विषय का विश्लेषण, उसको भी 20 मिनट तक खींचने को अब मेन स्ट्रीम कर दिया है। Ajit Anjum वैसे ही एक स्तंभ हैं जिन्हें यदि आप अचानक से देख लेंगे तो लगेगा इनके जूतों में स्प्रिंग लगा हुआ है और बोलते बोलते स्क्रीन से निकलकर आपकी गोद में ना गिर जाएं। हाथ मलते रहते हैं जैसे कि ऐसा करने से उन्हें बुद्धिजीवी विश्लेषक मान लिया जाएगा, और जो दिख रहा है उसे ही एक्सप्लेन करते हैं मानो वो केवल उन्हीं को दिख रहा है। मैंने आज तक उनका एक भी वीडियो नहीं देखा था, पर एक वीडियो किसी ने भेजकर मेरा समय नष्ट किया तो मुझसे रहा नहीं गया। पहले तो इनका थंबनेल देखा तो लग गया कि ये वही लोग हैं जिन्होंने गाय के दूध एलियन द्वारा पीने से लेकर साइकिल के करियर से गिरी बर्फ़ को जून में आज़ादपुर में गिरी बर्फ़ स्वर्ग का द्वार खोजने जैसे कार्य करते हुए हिंदी टीवी पत्रकारिता के स्वर्णिम दौर की स्मृतियां जो है पुनः वापस ले आते हैं। थंबनेल में इन्होंने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा लॉन्च की गई Ladli Behna Yojana को निशाना बनाया है और यह लिखा है कि ऐसा मुख्यमंत्री मैंने नहीं देखा। अंजुम जी ग्रीन स्क्रीन से चिपक कर एक ही तरह के न्यूज खोजोगे, वही पढ़ोगे तो कहाँ से दिखेंगे ऐसे मुख्यमंत्री? आपको न तो लालू दिखा, न जयललिता, न करुणानिधि, न स्टालिन, न केजरीवाल, न भगवंत मान, क्योंकि आंखों पर विचारधारा का चश्मा लगा हुआ है और इससे वास्तविकता थोड़ी धुंधली हो जाती है। Reality goes out of focus. बाकी के भी थंबनेल आप देखेंगे तो लगेगा यह व्यक्ति पत्रकार कम और गुप्त रोग निवारण के विज्ञापन चिपकाने वाला अधिक लगता है। अपने ही सहकर्मियों पर निजी आक्षेप से लेकर केवल एक पार्टी, उसके सदस्यों और बजरंग दल जैसी संस्था के किसी रैंडम कार्यकर्ता के रैंडम अपराध के लिए सीधे पीएम मोदी को लताड़ता दिखने वाला Ajit Anjum अपने वीडियो में यह इंगित करना चाहता है कि उसे रेवड़ी कल्चर से बड़ी समस्या है और वो तो आदर्श राजनीति का समर्थक है।
Ajit Anjum के इस वीडियो में ऐसा नहीं लगता कि कोई विश्लेषण मिलने वाला है, वो तो वैसे भी नहीं मिलता, बल्कि लगता है कि गांव के किसी सर्कस में मौत का कुआं या जादूगर कालिया के आने से पहले उसके कर्तव्यों की घोषणा की जा रही है। आधे आधे वाक्य, छोटे छोटे चार शब्द वाले, और हर चार शब्द पर जबरन विराम जो स्क्रीन पर सबको दिख रहा है उसी को बताकर वीडियो को 20 मिनट तक खींचने की हिंदी टीवी पत्रकारिता की अनन्य उपलब्धि। यह सत्य है कि सीएम ने इस योजना की घोषणा एक बड़े स्तर पर की थी, क्योंकि यह एक राज्यव्यापी योजना थी और इसे जन जन तक पहुंचाने के लिए उसी स्तर का कवरेज भी होना चाहिए। जितना बड़ा आयोजन होगा मीडिया उसी हिसाब से कवर करती है। Ajit Anjum ने इसे समझाते हुए कहा कि जिमी जिब लगा हुआ था, क्रेन पर कैमरा था, मुख्यमंत्री रैंप पर टहल रहे थे। और फिर रैंप की जो परिभाषा Ajit Anjum ने दी वह विचित्र थी कि रैंप वह होता है जो फैशन शो में मॉडल के चलने के लिए प्रयोग में लाया जाता है और रंगारंग कार्यक्रमों में प्रयुक्त होता है। अब ऐसे ही किसी पर हंसना है और तर्क ना हो तो हम यह भी कह सकते हैं कि Ajit Anjum को देखा है इंटरनेट वाले वीडियो में। अरे इंटरनेट वाला वीडियो समझते हो, वही जिसमें अधेड़ उम्र के पुरुष अश्लील काम करके पैसे कमाते हैं। आप एक सामान्य वीडियो को ओनली फैंस की परिभाषा में ले आएंगे क्योंकि आपने पहले ही ठान लिया है। पहले छह मिनट में Ajit Anjum ने केवल एक लाइन मौलिक बोली है कि ऐसा सीएम मैंने नहीं देखा। उससे पहले पूरे समय उसी इवेंट की वीडियो स्क्रीन पर दिखाकर उसी को ऐसे एक्सप्लेन करते रहे जैसे उनके दर्शक या तो अंधे हैं या फिर उनका ये वीडियो जो है वो रेडियो पे आता है। वैसे उनके दर्शक अंधे ना सही, अकल के अंधे तो हैं ही। जब बात वीडियो को लंबा करने की ही थी तो Ajit Anjum जो है थोड़ा मुजरा भी कर देते यह कहते हुए कि स्टेज बना हुआ है जिस पर मुजरा होता है, मुजरा तो आप समझते हैं ना। ऐसे में वीडियो 23 मिनट का हो जाता और लोगों को लगता कि अंजुम जी भीतर में विस्तार से इस विषय पर कुछ बताएंगे। फिर वो पहले छह मिनट लाडली योजना की घोषणा के वीडियो देखते, फिर आगे के छह मिनट मोदी जी और अश्विनी वैष्णव के, फिर आगे के छह मिनट मोदी की अखबारों की कटिंग, उनके बयानों की, और अंत के दो मिनट में वो एक ही मौलिक बात कह देते कि चुनाव के समय में सब लोग यही कह रहे हैं और यह कोई अच्छी बात नहीं है। पूरा वीडियो एक टाइम पास है जिसमें योजना में क्या है, वह ऐसा क्यों है की जगह यह बताने का प्रयास हुआ है कि जिस रेवरी को मोदी नकारते हैं उनका आरंभ उन्होंने ही बिहार के 2015 के चुनाव के समय किया था और उनके मुख्यमंत्री भी वही कर रहे हैं। यदि हम पिछले 10 वर्षों को ही मानक माने, क्योंकि Ajit Anjum को देखकर लगता नहीं कि उनकी स्मृति उससे बाहर जा पाएगी, तब भी फ्री बांटने की बात दिल्ली के 2013 वाले चुनाव के घोषणा पत्र में केजरीवाल ने लिखित में यह डाला था, फ्री बिजली फ्री पानी। दक्षिण भारत की राजनीति में cooker, pressure, TV, mixer, grinder से लेकर गैस चूल्हा, स्कूटी तक बांटने की परंपरा मोदी के राष्ट्रीय पटल पर आने से पहले की है। पर योजना समझने से पहले ही नकारने की बात दिमाग में नाक के माध्यम से पिचकारी डालकर भर दी गई हो तो आप इसे निष्पक्ष होकर देख ही नहीं पाएंगे। जो व्यक्ति इतनी सामान्य बात पर चर्चा करते हुए टेलीप्रॉम्प्टर देखकर भी पढ़ न पा रहा हो तो आप सोच सकते हैं कि अपने दर्शकों को वो क्या देने वाला होगा। लेकिन बात वही है कि यदि ऐसे बिना तैयारी के वीडियो को भी यदि उसके दर्शक देख लेते हैं तो अंधे हो ना हो, अकल के अंधे तो अवश्य ही हैं। इस पूरे विषय में Ajit Anjum ने भाजपा के मोदी, शिवराज और अश्विनी वैष्णव के वीडियो दिखाए हैं और उनके बयानों की कटिंग चलाई। अश्विनी वैष्णव ने राजस्थान में बयासी स्टेशनों की घोषणा करते हुए नाटकीय ढंग से बताया कि राजस्थान के लिए सरकार क्या करने जा रही है। यहाँ पर Ajit Anjum यदि संतुलित होने का दिखावा भी करना चाहते तो कांग्रेस की न्याय योजना पर बात कर सकते थे। केजरीवाल के फ्री बिजली पानी, कृषि ऋण के माफी और पंजाब पर जीडीपी के 50% हो गए कर्ज की बात करते, पर कर नहीं पाए। बहुत बोला तो Karnataka पर बोला, लेकिन उसका भी श्रेय उन्होंने शिवराज को दिया कि उन्होंने पहले एक हज़ार देने की बात की तो कांग्रेस ने कहा कि हम डेढ़ हजार देंगे। मतलब मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री कुछ कर रहा है तो उससे Karnataka के मुख्यमंत्री प्रत्याशी जो है प्रभावित होते हैं और वो पैसा देने की बात कर रहे हैं तो यह बाकी पांच चीज और भी जोड़ देते हैं। ये विशुद्ध झूठ है। कांग्रेस ने यह देखा कि आम आदमी पार्टी कैसे इस ढर्रे पर चलकर वोट पा रही है तो उसने ऐसे वादे किए। यह बात और है कि फ्री बिजली की बात करके बिजली का दाम बढ़ा दिया गया। हिमाचल में इतनी चीजें फ्री हो गई हैं कि सरकार कर्मचारियों को सैलरी देने में अक्षम है। ये सारी बातें Ajit Anjum ने नहीं बताई। Ajit Anjum ने यह नहीं बताया कि मध्य प्रदेश कर्ज और जीडीपी के अनुपात की दृष्टि से डेट टू जीडीपी रेशियो कहते हैं, भारत के उन छह राज्यों में आता है जिनमें यह दर सबसे कम है। प्रपंची और एजेंडाबाज पत्रकारों के लिए आंकड़े और तथ्य अच्छे मित्र नहीं होते, क्योंकि वो केवल अपनी वैचारिक कुंठा के ईंधन से संचालित होते हैं। वीडियो के 18वें मिनट में इन्होंने थोड़ा इशारा किया कि अब वो बताएंगे कि रेवड़ी कल्चर जो है उनके हिसाब से होता क्या है। 17 मिनट 40 सेकंड से आरंभ होकर यह विश्लेषण 18 मिनट 20 सेकंड में समाप्त हो गया। फिर अंतिम मिनट में 19 मिनट 00 सेकंड में उन्होंने कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की रेवड़ियों को जस्टिफाई करते हुए यह कह दिया कि मोदी ने ये सब शुरू किया था तो अब चुनाव में ये तो आम बात हो गई। मैंने बहुत खोजा पर केजरीवाल या कांग्रेस को उन्होंने यह पूछा हो, जैसे कि शिवराज सिंह को पूछा कि इसके लिए पैसे कहाँ से आएंगे, तो मुझे उनकी पूरी वीडियो लाइब्रेरी में कहीं भी कुछ नहीं मिला। किसी भी दूसरी पार्टी पर कोई नकारात्मक टिप्पणी आपको देखने को नहीं मिलेगी। बंगाल की चुनावी हिंसा, घोटाले, बिहार के पुल टूटने पर, पंजाब में किसानों की स्थिति पर, खालिस्तान के विषय पर, हर दिन हो रहे हिंदुओं की हत्याओं पर आपको कुछ नहीं दिखेगा। यह बताता है कि निष्पक्षता इनके उसूलों के विरोध में है। अब बात करते हैं कि रेवड़ी होती क्या है और क्या ये Ladli Behna Yojana जो है उसी श्रेणी में आती है। रेवड़ी को ajit anjum और इस राजनीति के समर्थक, जो फ्रीबी कल्चर के समर्थक हैं, वो लोक कल्याणकारी योजनाओं से जोड़कर देखते हैं और जस्टिफाई करते हैं जब जब उनकी सोच की पार्टियां ऐसा करती हैं। क्या शौचालय देना, सब्सिडी पर खाद देना, बिजली के बल्ब देना, मिड डे मील, कृषि कल्याण योजना, ये सब रेवड़ियां हैं। रेवड़ी उसे कहते हैं जब आप पैसे या छूट उन्हें भी देते हैं जिन्हें इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, जैसे कि सबके लिए बिजली निःशुल्क कर देना, भले ही वह उसे अफोर्ड कर सकता हो या नहीं। शौचालय बनवाने की योजना रेवड़ी तब कही जाती जब सरकार कहती कि हम हर परिवार को शौचालय देंगे और जिनके पास है ऑलरेडी उनको हम पैसे देंगे। कृषि कल्याण योजना उनके लिए है जिन्हें बुआई के समय 2000 मिलने से खाद बीज खरीदने के लिए पैसे हो जाएंगे, उन्हें सूद पर 60% के रेट पे 5 रुपये सैकड़ा जिसको बोलते हैं, ऋण जो है महाजनों से नहीं लेना पड़ेगा और घर चलाने योग्य उपज के साथ वह निर्धन किसान अपना जीवन यापन कर लेगा। जहां तक Ladli Behna Yojana की बात है तो ऐसे नहीं है कि ये मध्य प्रदेश की हर स्त्री को दी जा रही है। इसमें मूलतः वैसी महिलाएं हैं जिनके हाथ में पैसा नहीं होता, जो समाज के सबसे निचले स्तर पर हैं और 1000 जैसी छोटी राशि भी उनके लिए अपने बच्चों को स्कूल में भेजने से लेकर उनकी छोटी-मोटी आवश्यकताओं की पूर्ति में सहायक होगा। मध्य प्रदेश में इस योजना की लाभार्थी महिलाओं की संख्या लगभग एक करोड़ पच्चीस लाख है और एक दिन में अंठानवे दशमलव पाँच प्रतिशत महिलाओं के खाते में यह राशि पहुंच गई। ये जो 98.5% मैंने आपको बोला है, यह संख्या यह भी दर्शाती है कि शिवराज सिंह चौहान की सरकार ने वित्तीय समावेशन हेतु कितना वृहद कार्य किया है। किन किन लोगों के इन्होंने अकाउंट्स खोले हैं। ये वो स्त्रियां हैं जो आदिवासी क्षेत्रों से आती हैं, अति पिछड़ा वर्ग से आती हैं, वैसे गांव से है जहां की आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। इन सब के पास अपना बैंक अकाउंट होना भी एक उपलब्धि है कि इन महिलाओं को अपना पेंशन पाने के लिए और बाकी जो योजनाओं का लाभ लेने के लिए गाड़ियों में भरकर किसी ब्लॉक कार्यालय के चक्कर नहीं लगाने पड़ते, आपके खाते में राशि पहुंच जाती। यह महिला सशक्तिकरण की राह में उठाया गया एक बहुत बड़ा कदम है। साथ ही यह केवल 1000 तक नहीं रुकेगा, बल्कि उपयोगिता और आवश्यकता के अनुसार सरकार इसका सकारात्मक प्रभाव देखेगी तो इसे क्रमशः ढाई सौ, पाँच सौ से बढ़ाते हुए 3000 रुपये तक ले जाने की योजना है।
हाँ, यह बात भी है कि इसके लिए सरकार को बजट में अधिक पैसों की आवश्यकता होगी, जो कि उसे अलग-अलग माध्यमों से जुटाने होंगे। यदि जनसंख्या के भी हिसाब से देखें तो एमपी में स्त्रियों की संख्या चार करोड़ से अधिक है और उनमें से यदि एक चौथाई को ही यह लाभ मिल रहा है तो हम यह समझ सकते हैं कि रेवड़ी नहीं है, बल्कि उन महिलाओं के लिए एक वरदान है जो दूसरे के घरों में झाड़ू पोछा लगाती हैं या व्यवस्था में भिक्षा मांगकर जीवन यापन कर रही हैं या आर्थिक विपन्नता की मारी अपने बच्चों को स्कूलों में भी नहीं भेज पा रही हैं, कहीं सड़क निर्माण, भवन निर्माण आदि में बच्चे को पीठ पर बांधकर सर पर ईंट ढो रही हैं। यह योजना उन स्त्रियों के अपने उपादान हेतु नहीं है, बल्कि उनके माध्यम से उनके बच्चों के भविष्य हेतु है। ऐसी राशि उन स्त्रियों के लिए है जिन्हें सामने एक भविष्य तो दिखता है, पर उसमें स्वयं को वो अच्छी स्थिति में नहीं देख पाती। जैसे कि इस वीडियो में आप जानकी जी की कहानी देख सकते हैं कि वो इस पैसे से अपनी बात नहीं कह रही कि उसका अपना विकास होगा, बल्कि उसकी प्राथमिकता उसके बच्चों के हाथों में कॉपी, कलम और पेंसिल है।
उसमें लड़का बच्चन के पढ़ाएँगे लिखाएँगे, पुस्तक कापी लेंगे, पेन कापी सब तो खवाएँगे पियाएँगे, तुम भीख नहीं मांगेंगे दोबारा।
पाँच सौ रुपये करते छोटे लड़के की पढ़ाई में लगाऊँगी, पाँच सौ रुपये घर में खर्चा करूँगी।
बच्चों की पढ़ाई में लगाएँगे।
उन पैसों से मैं अपने बच्चे का एडमिशन कराऊँगी।
ये महिलाएँ किसी मॉडलिंग एजेंसी से नहीं लाई गई हैं, ये उनका घर है, यही उनकी विकट परिस्थिति है। इनके ऊपर कोई मेकअप नहीं है कि जो है नहीं वैसा दिखाया जाए, जो जो ये जानती नहीं वो इनसे बुलवा लिया जाए। ये वो स्त्रियाँ हैं जिनके बच्चे उसकी सूखी छाती से चिपक कर रात बिताते हैं, क्योंकि उसके पास दिन में एक बार भोजन मिल गया तो मिल गया। इनके लिए यह राशि हजार रुपये की नहीं है, बल्कि बारह हजार रुपये एक वर्ष की है, जो कि तय समय से आएगी ही। यह बारह हजार, अठारह हजार से चौबीस हजार तक भी पहुंच सकता है, छत्तीस हजार तक भी पहुंच सकता है। तो इसका प्रभाव ऐसे ना आंका जाए कि हजार रुपये से होगा ही क्या। जैसे एक कृषक दो हजार रुपये से बुआई के समय बीज और खाद की व्यवस्था कर सकता है, वैसे ही एक स्त्री उन पैसों से बच्चों के आहार और शिक्षा के लिए पहले से बेहतर व्यवस्था कर सकती है। अब इसकी पात्रता क्या है, किस आधार पर यह योजना बनाई गई है, किसे लाभ मिलेगा? इसके दायरे में आने वाली महिलाओं की आयु तेईस से साठ वर्ष के बीच होनी चाहिए। विवाहिता या तलाकशुदा या परित्यक्ता होने पर भी आप पात्र मानी जाएंगी। यदि आप किसी और योजना से हजार रुपये से कम की लाभार्थी हैं तो उतनी अतिरिक्त राशि भी, ताकि आपको पूरा हजार मिल सके, वो भी उपलब्ध कराई जाएगी। आपके घर में अगर कोई इनकम टैक्स ना भरता हो, आपकी पारिवारिक आय ढाई लाख से कम हो, तो उस परिवार की नारियों को भी इसका लाभ मिलेगा।
तो हम यह देख सकते हैं कि ऐसा नहीं है कि यह सक्षम लोगों को भी देखकर कोई कोई मुफ्त की रेवड़ी दी जा रही है, फ्री भी नहीं है ये। ये वैसी महिलाओं के लिए है जिन्हें वास्तव में इसकी आवश्यकता है। ऐसा नहीं है कि अजीत अंजुम दल्लास में पले बढ़े हैं और उन्हें अपने ही राष्ट्र के लोगों की विकट स्थिति का भान नहीं है। फिर भी वैचारिक कुंठा में वो ऐसा बताना चाहते हैं कि भारत में यदि निर्धनता है तो उसका कारण मोदी है और गरीब कल्याण हेतु लाई गई योजनाएं यदि भाजपा लाती है, जिसके लिए नियम और शर्तें हैं, जो अन्य राज्यों के मुख्यमंत्रियों द्वारा दी गई ब्लैंकेट योजनाओं की तरह नहीं है कि सरकार यह तक नहीं सोच पाती कि किसे चाहिए किसे नहीं, या रैली में चुनाव से पहले सबको लाभ देने की बात करती है और चुन कर आती है तो धोखे से अजीब अजीब शर्तें लगा देती है। अजीत अंजुम ने यह नहीं बताया कि लाभार्थी कौन है। यूं तो बजरंग पूनिया और साक्षी मलिक के धरना स्थल पर पहुंच जाते हैं, मोदी से प्रश्न कर देते हैं कि अब तो मेडल गंगा में बहा दिया जाएगा, अब तो बोल दीजिए मोदी जी, पर उनसे मध्य प्रदेश नहीं जाया गया। वो किसी कविता, जानकी, सावित्री, सलमा से यह पता नहीं कर सके कि वो इस योजना के बारे में क्या सोचती हैं। आप ट्विटर पर भी अगर ये कीवर्ड्स डाल दें लाडली योजना तो आपको वीडियोज मिल जाएंगे, या फिर आप शिवराज सिंह चौहान के ट्विटर हैंडल पे ही चले जाइए तो आपको सूचना मिल जाएगी, आपको लाभार्थी मिल जाएंगे, आप देख पाएंगे। मैं जानता हूं कि आपका प्रश्न होगा कि क्या यह टैक्स के पैसों की बर्बादी नहीं है? उत्तर है कि नहीं। यदि सरकार निर्धन लोगों की पहचान कर टारगेटेड स्कीम्स लाकर उनके जीवन में उत्थान लाना चाहती है तो वह अनुचित नहीं है। टैक्स केवल सड़कें, hospital, power plant, Vande Bharat, jet fighter आदि के लिए नहीं होती, बल्कि मानव संसाधन के सर्वोन्मुखी विकास हेतु भी इसका उपयोग होता है। यदि आप यह व्यय नहीं करेंगे तो एक गरीब परिवार एक पीढ़ी के अंतराल पर ही चार गरीब परिवारों में परिवर्तित हो जाएगा। इसीलिए किसी को एक हज़ार देकर यदि उसके बच्चों का भविष्य सुधर सकता है तो सरकार को उसका प्रयास करना चाहिए। अजीत अंजुम को सरकार द्वारा योजना की घोषणा का कार्यक्रम मदारियों जैसा, रैंप पर चलते मॉडल जैसा लगा। वैसे कांग्रेस के चरण चुंबक पत्रकारों को लाडली योजना चुभेगी, क्योंकि यहाँ दिग्विजय सिंह के टंच माल वाले समय और विचार से कहीं दूर महिलाओं के आत्मसम्मान की चर्चा हो रही है। इस योजना के किसी भी लाभार्थी से उन्होंने बात नहीं की, ना ही उन्होंने कोई उदाहरण देकर यह बताया कि यह योजना क्यों बर्बादी की तरफ ले जाएगी। पूरे वीडियो का दायरा केवल इतना रहा कि आप चुनाव को देखते हुए ये क्यों कर रहे हैं, और कर भी रहे हैं तो हमसे पूछ लेते कि स्टेज कितना बड़ा रखना था, कुर्सियां कितनी लगवानी थी, क्योंकि मेरे फूफा जी का टेंट का बिजनेस है, दो चार लाख हम भी कमा लेते, क्योंकि इतनी खुन्नस और किसी कारण से नहीं निकलती। टीवी मीडिया सदैव ही सामग्रीहीनता से यानी कंटेंटलेसनेस से जूझता रहा है। सुबह उठकर उन्हें एक विषय चाहिए जिसको पेड़ करके वो सिट्ठी बना ले।
Ajit Anjum का यह वीडियो एक मुख्यमंत्री के सामाजिक विकास के प्रयास में उठाए गए कदम का भद्दा सा काउंटर है, जिसमें तर्क और आंकड़े आपको खोजने पर भी नहीं मिलेंगे। जुड़ने के लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।